हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं SP Bakshi का Synonyms-Antonyms Part-52। देखिए फर्स्ट वर्ड क्या है, तो फर्स्ट वर्ड है आपका रेसिंड। तो रेसिंड का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है रोकना। रेसिंड का मतलब रोकना और फिर रद्द करना, कोई प्रोग्राम हो तो उसको रद्द करना। फिर इसका सिनोनिम है अन्यूल। अन्यूल का मतलब भी होता है रद्द कर देना। फिर एब्रोगेट, एब्रोगेट का मतलब भी रद्द करना होता है। रिवोक का मतलब भी रद्द करना होता है। और रिपील, रिपील का मतलब भी रद्द करना होता है, को, कोई प्रोग्राम को रोक देना होता है। फिर इसका एंटोनिम दिया है डेलीगेट। डेलीगेट का होता है सौंपना या फिर नियुक्त करना, ठीक है, सौंपना या फिर नियुक्त करना। जैसे डेलीगेशन भेजते हैं ना अपना, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में कोई अगर अग्रीमेंट हो रहा हो तो दो चार पांच आदमी का डेलीगेशन भेजते हैं, समझ रहे हैं। तो इसको भी क्या कहते हैं एक तरह से कि प्रोग्राम कर देना, है ना, सौंपना या नियुक्त करना होता है इसका मतलब। नेक्स्ट है परमिट। परमिट का मतलब तो जानते हैं इजाज़त देना। ऑथराइज, ऑथराइज का मतलब मालिकाना हक देना, है ना, अधिकृत करना बोलेंगे इसको। फिर है प्रपोज, प्रपोज का मतलब भी प्रस्ताव देना और फिर प्रतिज्ञा करना। नेक्स्ट वर्ड है आपका रिपल्सिव। रिपल्सिव का क्या मतलब होता है, तो रिपल्सिव का मतलब होता है आपका अप्रिय, है ना, और फिर विकर्षक, आकर्षक का जस्ट उल्टा है ना, विकर्षक, और फिर घिनौना, डरावना, ऐसे भी बोल सकते हैं। तो अप्रिय याद रखिए अभी फिलहाल, है ना, जो आपको बिल्कुल रिपेल करता हो, रिपेल करता हो, दूर हटाता हो, है ना। फिर इसका सिनोनिम है रिपेलेंट। रिपेलेंट का मतलब भी क्या होता है, तो इसका मतलब भी विकर्षक होता है, अप्रिय होता है। फॉरबिडिंग, फॉरबिडिंग का मतलब भी आपका घृणा उत्पन्न करने वाली चीज़ को बोलते हैं फॉरबिडिंग, ठीक। फिर हिडियस, हिडियस का मतलब भी घिनौना होता है, और डिटेस्टेबल, डिटेस्टेबल का मतलब भी आपका घिनौना होता है। फिर इसका एंटोनिम अग्रीएबल, अग्रीएबल का मतलब स्वीकार्य होता है, सुखद होता है। एंटाइसिंग, एंटाइसिंग का मतलब मनमोहक होता है, आकर्षक होता है। फिर अट्रैक्टिव का मतलब भी आकर्षक होता है। अल्यूरिंग, अल्यूरिंग का मतलब भी आपका मनोहर होता है, काफ़ी मन को हर लेने वाला होता है, लुभावना होता है। फिर रिपग्नेंट, रिपग्नेंट का मतलब होता है अरुचिकर, मतलब ऊपर वाले का जस्ट उल्टा है ये, है ना, अरुचिकर, बात समझ रहे हैं, मतलब ये एंटोनिम का उल्टा है रिपग्नेंट। रिपग्नेंट का मतलब अरुचिकर, बात समझ रहे हैं, अरुचिकर मतलब जो आ, मतलब बिल्कुल दिल को ना भाए। फिर इसका सिनोनिम है होस्टाइल। होस्टाइल का मतलब तो प्रतिरोधी होता है, शत्रुतापूर्ण होता है, और जो भी चीज़ें शत्रुतापूर्ण होती हैं, प्रतिकूल होती हैं, वो कभी भी रुचिकर नहीं होती हैं। फिर ऑफेंसिव, ऑफेंसिव का मतलब भी अपमानजनक होता है। डिसएग्रीएबल, डिसएग्रीएबल का मतलब अप्रिय होता है, झगड़ालू होता है। डिटेस्टेबल, डिटेस्टेबल नहीं है, डिटेस्टफुल है। डिटेस्टफुल का मतलब भी अप्रिय होता है और फिर झगड़ालू होता है। फिर इसका एंटोनिम है अग्रीएबल। अग्रीएबल का मतलब भी स्वीकार्य होता है, सुखद होता है। फिर है प्लीजेंट, देखना अग्रीएबल यहाँ भी है, यहाँ भी है। फिर है प्लीजेंट, प्लीजेंट का मतलब मधुर होता है, काफ़ी सुखद होता है, काफ़ी आनंदित होता है। फ्रेंडली, फ्रेंडली का मतलब ही मित्रवत होता है। टेस्टफुल, टेस्टफुल का मतलब ही सुस्वाद होता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट।
नेक्स्ट वर्ड है आपका रेमोन्स्ट्रेट। तो रेमोन्स्ट्रेट का क्या मतलब है? तो रेमोन्स्ट्रेट का मतलब होता है विरोध करना, विरोध को बोलते हैं रेमोन्स्ट्रेट, ठीक है। डेमोन्स्ट्रेट नहीं है, डेमोन्स्ट्रेट का मतलब व्याख्या देना होता है और ये रिमोन्स्ट्रेट है। रिमोन्स्ट्रेट का मतलब क्या होता है? तो विरोध होता है। फिर इसका सिनोनिम है सेंस्योर। सेंस्योर का मतलब होता है निंदा करना और ये सेंसर नहीं है, इस सेंसर का मतलब होता है काट छांट करना, अनावश्यक चीज़ों का काट छांट करना। फिर ये है सेंस्योर। सेंस्योर का मतलब होता है विरोध, निंदा। प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट का मतलब ही विरोध होता है। आर्ग्यू, आर्ग्यू का मतलब भी विवाद करना होता है। और एक्स, एक्स पोस्टुलेट है, एक्स पोस्टुलेट का मतलब होता है किसी को मनाना, समझाना या फिर प्रतिवाद करना, है ना, वाद विवाद करना होता है ना, तो उसको बोलते हैं एक्स पोस्टुलेट। फिर इसका एंटोनिम है अग्री। अग्री का मतलब होता है सहमत होना। लाउड है, लाउड का मतलब प्रशंसा करना। एंडोर्स है, एंडोर्स का मतलब समर्थन देना या फिर पुष्टि करना होता है किसी चीज़ का। मान लिया जाए कोई एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जहाँ पर बहुत सारे ब्लॉगर्स हों जो ब्लॉग लिखते हैं, है ना, और मान लिया जाए मैं भी वहाँ पर लिखता हूँ और मैं अपना डिटेल में अपना बायो में लिख रखा हूँ कि मैं क्या क्या डिग्री हासिल किया हूँ, कितना अचीवमेंट किया हूँ लाइफ में, तो कोई दूसरा ऑथर आता है और उसको एंडोर्स करता है, मतलब समर्थन देता है। वहाँ पर एक बटन होता है एनफोर्स एंडोर्समेंट का, तो एंडोर्स करने का मतलब वो पुष्टि करता है उस बात का कि जी हाँ ये व्यक्ति इन सारे अचीवमेंट्स को पाया है। तो उससे क्या होता है, आपका ब्लॉग, आपका आर्टिकल्स एक तरह से आ, मतलब प्रमोट हो, हो रहा होता है उस एंडोर्समेंट से। बात समझ रहे हैं। और हमारे यहाँ की बिजली भी चली गई है, चलिए कोई नहीं, मेरे स्क्रीन पर लाइट है, मैं देख कर लिख सकता हूँ वहाँ पर, ठीक है। फिर देखिए एंडोर्स, एंडोर्स का मतलब बता दिए, समर्थन करना या फिर पुष्टि करना होता है। फिर नेक्स्ट वर्ड है आपका कमेंड। तो कमेंड का क्या मतलब है? तो कमेंड का मतलब प्रशंसा करना होता है। फिर नेक्स्ट वर्ड है आपका रेमनेंट। तो रेमनेंट का क्या मतलब होता है? तो अवशेष होता है, अवशेष है ना, या फिर टुकड़ा, किसी का बचा हुआ टुकड़ा। टुकड़ा का क्या मतलब होता है? यहाँ पीस और पार्ट दिया है, टुकड़ा होता है। तो रेमनेंट अवशेष, बचा हुआ का कैसे हो जाएगा? इसका मतलब होता है बचा हुआ, इसका मतलब होता है टुकड़ा। तो जाहिर सी बात है कोई चीज़ गिरता है ज़मीन पे और वो टुकड़े में बट जाता है तो एक तरह से बचा हुआ चीज़ होता है, वो फेंकने के लायक होता है। अक्सर, अक्सर की मैं बात कर रहा हूँ, हमेशा नहीं। तो रेमनेंट का मतलब अवशेष, पीस और पार्ट का मतलब टुकड़ा, और रेसिड्यू, रेसिड्यू का मतलब भी अवशेष होता है। मान लिया जाए एक चालनी है जिससे रेत को चाला जा रहा है, और फिर आटे को आप चालते हैं चालनी में, है ना, तो क्या होता है ऊपर में जो भी चीज़ बच जाता है उसको रेसिड्यू बोलते हैं, उसको बचा हुआ चीज़ बोलते हैं, अवशेष बोलते हैं। बात समझ रहे हैं ना।
फिर नेक्स्ट वर्ड है आपका रिमाइंडर। तो रिमाइंडर का मतलब ही बचा हुआ होता है। फिर इसका एंटोनिम है एंटायर। एंटायर का मतलब संपूर्ण होता है। होल का मतलब ही पूरा पूरा संपूर्ण होता है। कंप्लीट का मतलब ही पूर्ण होता है। अनब्रोकन का मतलब संपूर्ण होता है, मतलब पीस और पार्ट का जस्ट उल्टा अनब्रोकन हो गया, मतलब नहीं टूटा हुआ है, है ना, जिसको बोल सकते हैं कि बिल्कुल संपूर्ण है वो। नेक्स्ट कौन सा वर्ड है जरा देखिए। नेक्स्ट वर्ड है आपका रेलिंक्विश। तो रेलिंक्विश का क्या मतलब होता है? तो रेलिंक्विश का मतलब होता है किसी को त्याग देना, है ना, किसी को त्याग देना। अब फिर बोल सकते हैं कि हार मान लेना। तो रेलिंक्विश का दोनों मतलब होता है त्याग देना फिर हार मान लेना, है ना। कोई चीज़ कई बार क्या होता है कि कोई लोग कुछ चीज़ों को त्यागते हैं तभी त्यागते हैं जब हार मान लेते हैं, बात समझ रहे हैं। तो इसका सिनोनिम क्या है? फोरसेक है। फोरसेक का मतलब ही त्याग देना होता है। अबेंडन का मतलब ही छोड़ देना होता है, त्याग देना होता है। सरेंडर का मतलब होता है हार मान लेना फिर आत्मसमर्पण कर देना। एब्डिकेट, एब्डिकेट का मतलब ही त्याग देना। खास करके ये किसी पद या फिर सत्ता को त्यागने के सेंस में एब्डिकेट वर्ड का यूज किया जाता है, है ना। फिर इसका एंटोनिम है परसिस्ट। परसिस्ट का मतलब दृढ़ होता है, कायम रहना होता है। फिर कंटिन्यू, कंटिन्यू का मतलब, इसका मतलब भी कायम रहना होता है। ऑक्यूपाई का मतलब भी कब्जा करना और इसका मतलब होल्ड का मतलब पकड़े रखना होता, पकड़े रहना होता है, है ना। फिर रिड्रेस, रिड्रेस का क्या मीनिंग होता है? तो रिड्रेस का मतलब होता है आपका निवारण, है ना, इसका मतलब होता है निवारण और फिर समाधान बोल सकते हैं, बात समझ रहे हैं। फिर सिनोनिम इसका क्या है? तो रिलीफ, रिलीफ का मतलब भी राहत होता है। रीस्टोरेशन का मतलब भी समाधान होता है, एक तरह का मरम्मत करना होता है, पूर्वावस्था की प्राप्ति होता है रीस्टोरेशन का मतलब। रिमेडी है, रिमेडी का मतलब भी क्या होता है? समाधान या फिर निवारण। रिपेयर, रिपेयर का मतलब भी मरम्मत होता है। फिर इसका एंटोनिम दिया है रिट्रीब्यूशन। रिट्रीब्यूशन का मतलब दंड देना होता है। फॉरफीचर, फॉरफीचर का मतलब जुर्माना होता है एक तरह का, है ना। फिर हार्म, हार्म का मतलब नुकसान होता है। फिर है डीजनरेट, डीजनरेट का मतलब विकृत करना होता है, बिगाड़ना होता है, भ्रष्ट, भ्रष्ट करना फिर भ्रष्ट होना होता है, डीजनरेट कहलाता है। फिर नेक्स्ट वर्ड है आपका रिडीम। तो रिडीम का क्या मतलब है? तो रिडीम का मतलब होता है, इसका मतलब होता है मुक्ति दिलाना, किसी को मुक्ति दिलाना या फिर छुड़ा लेना किसी के चंगुल से, बात समझ रहे हैं। तो मुक्ति दिलाना या फिर किसी को किसी के चंगुल से छुड़ा लेना रिडीम कहलाता है। सिनोनिम क्या है? रिकवर। रिकवर का मतलब बचाना होता है, है ना, किसी चीज़ से बचाना होता है। और बीमारी से जब कोई व्यक्ति स्वस्थ हो रहा होता है तो उसको भी बोलते हैं रिकवर हो रहा है, है ना। तो क्या होता है? स्वस्थ होना भी रिकवर का मीनिंग होता है। फिर है लिबरेट, लिबरेट का मतलब स्वतंत्र करना होता है, ठीक है। फिर है फुलफिल, फुलफिल का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब भी पूरा करना होता है। और रेस्क्यू, रेस्क्यू का मतलब किसी को मरने से, कहीं फंसने से बचा लेना होता है। फिर इसका एंटोनिम है लूज़, लूज़ का मतलब होता है खोना। बार्टर, बार्टर का मतलब होता है अदल बदल करना। अब अदल बदल करना इसका क्या होता है, इसका एंटोनिम कैसे हो जाएगा? मान लिया जाए कोई व्यक्ति अभी कोरोना वायरस के चक्कर में किसी दूसरे कंट्री में फंस गया हो, तो इंडिया गवर्नमेंट क्या करती है, उसको रेस्क्यू करती है, बचाती है, है ना। तो एक तो वहाँ होता है बचाना, और दूसरा में क्या होता है कि मान लिया जाए अ, अभी अ, कोई इंडियन आर्मी का व्यक्ति कोई दूसरे कंट्री में पकड़ा जा चुका है और उसे फंसाया जा चुका है कि नहीं वो टेररिस्ट है, इंडिया से भेजा गया है, तो उसको इंडिया की गवर्नमेंट क्या करेगी, सफाई देगी कि नहीं ये हमारे आर्मी के व्यक्ति हैं या फिर इंडियन है, उसको आप लोग छोड़ दीजिए, रेस्क्यू कीजिए। तो कंट्री वाला क्या कहता है कि हमारे भी कंट्री का आपके देश के जेल में बंद कुछ लोग हैं, तो क्या कीजिए आप उसको छोड़िए फिर मैं छोड़ूंगा। तो आप एक तरह से क्या कर रहे हैं, अदल बदल कर रहे हैं, बार्टर कर रहे हैं, तो उसको बोलते हैं बार्टर, अदल बदल करना। तो एक तरह से क्या कर रहे हैं आप, बदले में किसी को कुछ चीज़ दे रहे हैं, है ना, बचाने के बदले में आप उसके भी कंट्री के किसी लोग को छोड़ रहे हैं, समझ रहे हैं बात को। इसलिए इसका एंटोनिम आपका बार्टर दे रखा है। और बार्टर तो करेंसी के सेंस में भी आता है। पहले के ज़माने में अगर करेंसी नहीं हुआ करता था, रुपये पैसे नहीं चलते थे, तो क्या करते थे, मान लिया जाए आपको गेहूं की ज़रूरत हो, गेहूं का, है ना, तो आप दूसरे व्यक्ति को कहते हैं कि यार आप मुझे गेहूं दे दो, और अगर आपको जिस चीज़ की कमी है, मान लीजिए धान की कमी है, चावल की कमी है, तो आप चावल ले जाओ। तो उस सिस्टम को भी बार्टर सिस्टम कहा जाता था। तो इसका मतलब होता है अदल बदल करना। फिर है नेगलेक्ट। नेगलेक्ट का मतलब होता है उपेक्षा करना, किसी का उपेक्षा। देखिए दो वर्ड आता है, एक आता है अपेक्षा। अपेक्षा का मतलब होता है किसी से आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, है ना, उम्मीद कर रहे हैं, तो उसको बोलते हैं अपेक्षा। और उपेक्षा होता है एक वर्ड, और इस उपेक्षा का क्या मतलब होता है, तो इस उपेक्षा का मतलब होता है आप उसको इग्नोर कर रहे हैं ना, एकदम इग्नोर करना ही कहलाता है उपेक्षा, नेगलेक्ट। तो नेगलेक्ट का मतलब होता है उपेक्षा करना। फिर है कंजर्व। कंजर्व का मतलब सुरक्षित रखना। नेक्स्ट वर्ड है आपका रेज। रेज का मतलब होता है, एक वर्ड पढ़े ना रेवेज, पीछे आ चुका है ना, तो रेज और रेवेज का सेम मीनिंग होता है। रेज का मतलब होता है आपका मिटा देना, किसी को जड़ से नष्ट कर देना, मिटा देना कहलाता है रेज या फिर रेवेज। ठीक है, बात समझ रहे हैं। और ये वाला रेज नहीं है, ये आर ए जी ई, इस रेज का मतलब होता है क्रोध, है ना। और एक रेज होता है आर ए I S E, इस रेज का मतलब होता है उठाना, बढ़ाना, है ना। क्लास में टीचर कहते हैं ना कि how many of you know this answer, तो रेज योर हैंड, ऐसे कहते हैं ना। तो रेज का मतलब होता है अपने हाथ उठाओ, आगे बढ़ाओ, है ना। तो रेज का मतलब उठाना बढ़ाना दोनों होता है। और इस रेज और रेवेज का क्या मतलब होता है, तो किसी को मिटा देना, जड़ से नष्ट कर देना। इसका सिनोनिम है डिमोलिश। डिमोलिश का मतलब होता है नष्ट कर देना। डिस्ट्रॉय का मतलब भी होता है विनाश कर देना, नाश कर देना, नष्ट कर देना। फिर है एनिहिलेट। एनिहिलेट का मतलब भी होता है जड़ से मिटा देना। फिर है डिसमेंटल। डिसमेंटल का मतलब होता है किसी चीज़ को गिरा देना, ढहा देना। मान लीजिए कोई पुरानी बिल्डिंग हो, उसको ढहाना हो तो डिसमेंटल करेंगे, ढहा देंगे, है ना। उसका जस्ट उल्टा क्या हो जाएगा, कंस्ट्रक्ट, मतलब निर्माण कर देना, बना देना। तो देखिए इसका एंटोनिम है रीस्टोर। रीस्टोर का मतलब है वापस पा लेना, है ना।
किसी चीज़ का विनाश हो गया हो तो उसका रीस्टोर कर लेना, फिर से वापस पुनः प्राप्त कर लेना कहलाता है रीस्टोर। फिर है रिपेयर, रिपेयर का मतलब मरम्मत करना, और बिल्ड है, बिल्ड का मतलब भी बनाना होता है। फिर है नेक्स्ट वर्ड है आपका रैविश, है ना, इसको रविश ना पढ़ें, रैविश है ये। तो रैविश का क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है मोहित करना, किसी को मोह लेना, बात समझ रहे हैं। तो देखिए इसका सिनोनिम है कैप्टिवेट। कैप्टिवेट का मतलब ही होता है मंत्रमुग्ध कर देना, और एंचेंट, एंचेंट का मतलब ही मंत्रमुग्ध कर देना होता है, बात समझ रहे हैं। मंत्रमुग्ध का क्या मतलब होता है कि आपको मोह लिया वो, है ना, आपको आकर्षित कर लिया। फिर है सीज, सीज का मतलब होता है बांधना, पकड़ना, जब्त करना, ये सारे मीनिंग होते हैं इस सीज का, बांधना और फिर जब्त करना, है ना, जब्त कर लेना। तो इसका क्या मतलब है, सीज का कैसे हो गया बांधना और जब्त। ये रेविश, रेविश का मतलब मोहित कर लेने के सेंस में कैसे है? मान लिया जाए कोई आपको अपने नज़रों से, कहते हैं ना कि वो मुझे अपने नज़रों से कैप्टिवेट कर लिया, मतलब मुझे मंत्र मुग्ध कर दिया, तो एक तरह से आपको बांध लिया, बात समझ रहे हैं, एक तरह से आपको बांध लिया कुछ देर के लिए, आपको अट्रैक्ट कर लिया, तो इस सेंस में सीज है। और इस सीज से कंफ्यूज ना करें, ये भी सीज ही पढ़ाता है, है ना। तो ये सीज नहीं है, इस सीज का मतलब होता है रोकना, किसी को, किसी को रोकना होता है, और ये सीज का मतलब बांधना फिर जब्त करना होता है। चार्म, चार्म का मतलब भी क्या होता है, तो एक तरह से आपको मंत्रमुग्ध करना होता है, अट्रैक्ट करना होता है। फिर इसका एंटोनिम है डिसगस्ट। डिसगस्ट का मतलब होता है घृणा उत्पन्न करना, और जो चीज़ घृणित होती है, घृणा उत्पन्न करने वाला होता है, वो क्या आपको मंत्रमुग्ध करेगा? बिल्कुल नहीं, रिपेल करेगा आपको, है ना। फिर एनॉय, एनॉय का मतलब भी परेशान करना। डिस्प्लीज, डिस्प्लीज का मतलब भी नाराज़ करना, और ऑपरेस, ऑपरेस का मतलब भी सताना होता है। तो आज हम लोग सारे वर्ड्स का क्या देख लिए, मीनिंग देख लिए, और चलिए रिकैप कर लेते हैं आपके रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट वर्ड क्या है। तो फर्स्ट वर्ड है रेसिंड। रेसिंड का सिनोनिम है अन्यूल, एब्रोगेट, रिवोक, रिपील। फिर है रेसिंड का antonym delegate, permit, authorise, propose. Next word है आपका रिपल्सिव। तो रिपल्सिव का सिनोनिम क्या है? तो repellent, forbidding, hideous, detestable. Repulsive का एंटोनिम है अग्रीएबल, एंटाइसिंग, अट्रैक्टिव, अल्योरिंग। फिर है रिपग्नेंट। रिपग्नेंट का सिनोनिम है होस्टाइल, ऑफेंसिव, डिसएग्रीएबल, डिटेस्टफुल। फिर रिपग्नेंट का एंटोनिम है agreeable, pleasant, friendly, tasteful. Next word है आपका रेमोन्स्ट्रेट। तो रेमोन्स्ट्रेट का सिनोनिम है सेंस्योर, प्रोटेस्ट, आर्ग्यू, एक्सपोस्टुलेट। फिर रेमोन्स्ट्रेट का एंटोनिम है अग्री, लाउड, एंडोर्स, कमेंड। फिर है रेमिनेंट। रेमिनेंट का सिनोनिम है residue, piece, part, remainder. Remnant का एंटोनिम है entire, whole, complete, unbroken. Next word है आपका रेलिंक्विश। रेलिंक्विश का सिनोनिम है forsake, abandon, surrender, abdicate. Relinquish का एंटोनिम है परसिस्ट, कंटिन्यू, ऑक्यूपाई, होल्ड। फिर है रीड्रेस। रीड्रेस का सिनोनिम है relief, restoration, remedy, repair. Redress का एंटोनिम है रिट्रीब्यूशन, फॉरफीचर, हार्म, डीजनरेट, डीजनरेट। नेक्स्ट वर्ड है आपका रिडीम। रिडीम का सिनोनिम है recover, liberate, fulfil, rescue. Redeem का एंटोनिम है लूज, बार्टर, निग्लेक्ट, कंजर्व। फिर रेज है, रेज का सिनोनिम है demolish, destroy, annihilate, dismantle. Raze का एंटोनिम है restore, construct, repair, build. Next word है आपका रेविश। तो रेविश का सिनोनिम क्या हो गया? तो कैप्टिवेट, एंचेंट, सीज, चार्म। एक बात मैं बता दूं, इस रेविश का मतलब बताया मोहित करना, किसी को मोह लेना, एक निगेटिव सेंस में भी होता है, है ना। निगेटिव सेंस में भी काफ़ी इसका गलत वर्ड होता है, तो आप देख सकते हैं बाद में सर्च करके कहीं। फिर इसका एंटोनिम है डिसगस्ट, एनॉय, डिस्प्लीज, ऑप्रेस। तो चलिए आज का क्लास यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.